नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 20 नवंबर, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज उगते सूर्य को अर्घ देने के साथ संपन्न होगा महापर्व। अवैध बालू खनन को रोकने के लिए इन सात जिलों में बनाए जाएंगे चेक पोस्ट। Chhath के बाद वापसी के लिए patna Junction से चलेगी 45 स्पेशल ट्रेन। बिहार कृषि इनपुट अनुदान योजना के तहत मिलते हैं ये लाभ। आठ हजार चार सौ तिरसठ पैक्सों को मिलेंगे कुशल प्रबंधक। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। आज उगते सूर्य को अर्घ देने के साथ संपन्न होगा महापर्व। आज 20 नवंबर को उगते सूर्य को अर्घ देने के साथ ही महापर्व Chhath संपन्न होगा। बता दें कि Chhath महापर्व की शुरुआत 17 नवंबर को नहाय खाए के साथ हुई थी। इसके बाद 18 नवंबर को Chhath पर्व का दूसरा दिन Kharna मनाया गया, तो वहीं बीते दिन 19 नवंबर को डूबते सूर्य को पहला Arghya दिया गया। मालूम हो कि इस पर्व में 36 घंटे निर्जला व्रत रखकर छठी मैया और सूर्य देव की पूजा की जाती है और उन्हें Arghya दिया जाता है। ऐसे में अगर हम आज उदयगामी सूर्य को Arghya देने के समय की बात करें तो मौसम विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राजधानी patna में छह बजकर दस मिनट, गया में छह बजकर नौ मिनट, भागलपुर में छह बजकर दो मिनट, purnea में छह बजकर एक मिनट, jehanabad में छह बजकर दस मिनट, muzaffarpur में छह बजकर दस मिनट, saran में छह बजकर बारह मिनट, दरभंगा में छह बजकर आठ मिनट, supaul में छह बजकर पांच मिनट, अरवल में छह बजकर ग्यारह मिनट, rohtas में छह बजकर चौदह मिनट, madhubani में छह बजकर आठ मिनट, पूर्वी चंपारण में छह बजकर तेरह मिनट, shiekhpura में छह बजकर तेरह मिनट, गोपालगंज में छह बजकर चौदह मिनट, पश्चिमी चंपारण में छह बजकर पंद्रह मिनट, jamui में छह बजकर पांच मिनट, बक्सर में छह बजकर पंद्रह मिनट, sheohar में छह बजकर ग्यारह मिनट, भोजपुर में छह बजकर बारह मिनट, vaishali में छह बजकर नौ मिनट, sitamarhi में छह बजकर दस मिनट, औरंगाबाद में छह बजकर बारह मिनट, बेगूसराय में छह बजकर छह मिनट, nawada में छह बजकर सात मिनट, nalanda में छह बजकर आठ मिनट, siwan में छह बजकर चौदह मिनट और भभुआ में छह बजकर पंद्रह मिनट पर सूर्योदय होगा। दिल्ली में निकली टेक्निकल असिस्टेंट सहित 800 से ज्यादा पदों पर भर्ती। Delhi subordinate service selection board की तरफ से pharmacist, technical assistant, junior radiotherapy assistant, electric fitter, scientific officer, senior laboratory assistant, junior librarian, radiographer, library attendant के कुल आठ सौ तिरसठ पदों पर भर्ती निकाली गई। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आधिकारिक site D S S S B dot Delhi dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 20 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न पदों के लिए विभिन्न योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें।
विदेशी पर्यटकों को राज्य का यह पर्यटन स्थल आ रहा पसंद। पर्यटन विभाग के आंकड़ों के अनुसार इस साल जनवरी से सितंबर के बीच राज्य में छह करोड़ आठ लाख चौंतीस हजार अस्सी पर्यटक आए हैं, जिनमें से छह करोड़ पांच लाख पचासी हजार छह सौ अठारह देसी पर्यटक रहे तो वहीं दो लाख अड़तालीस हजार चार सौ बावन विदेशी पर्यटक रहे। इनमें से तीन करोड़ चौबीस लाख से अधिक पर्यटकों के द्वारा राजगीर का भ्रमण किया गया। बता दें कि इस साल सितंबर तक गया में अंठावन हजार, vaishali में अड़तालीस हजार सात सौ सत्तर, जबकि बोध गया में तिरालीस हजार पाँच सौ इक्कीस विदेशी पर्यटक घूमने आए। वहीं देशी पर्यटकों के मामले में शीर्ष पर राजगीर रहा, जहां सैंतीस हजार सात सौ संतानवे विदेशी पर्यटक पहुंचे। मालूम हो कि राज्य में पिछले साल की तुलना में इस साल विदेशी पर्यटकों की संख्या में तीन गुना वृद्धि हुई है। आठ हजार चार सौ तिरसठ पैक्सों को मिलेंगे कुशल प्रबंधक। सरकार द्वारा पैक्सों में आम लोगों के लिए 300 से ज्यादा सेवाएं प्रारंभ की जा रही हैं। इसको लेकर प्रत्येक पैक्स में व्यावसायिक कार्यों को बढ़ावा देने का लक्ष्य हासिल किया जा सके, इसलिए राज्य के आठ हजार चार सौ तिरसठ पैक्सों में कुशल एवं प्रशिक्षित प्रबंधक की तैनाती की जा रही है। इसके लिए सहकारिता विभाग की ओर से कार्य योजना बनाई जा रही। साथ ही साथ पैक्सों की सदस्यता शुल्क दस रुपए से बढ़ाकर सौ रुपए तथा शेयर की कीमत एक हजार रुपए करने का भी प्रस्ताव है। सहकारिता विभाग के मुताबिक राज्य के चौवालीस सौ पैक्सों को कॉमन सर्विस सेंटर के रूप में कार्य करने हेतु तैयार किया जा रहा है, जिसमें डिजिटल सेवा पोर्टल पर सूचीबद्ध सभी सेवाएं नागरिकों को प्रदान करने में सक्षम होगी। मालूम हो कि पैक्स से मिलने वाले तमाम सुविधाओं को लेकर और सारी तकनीकी सेवाओं के बारे में पैक्स प्रबंधकों को प्रशिक्षण दिलाया जाएगा। BPSC से चयनित एक दशमलव दो शून्य लाख शिक्षकों को स्कूल आवंटित। बिहार लोक सेवा आयोग से चयनित लगभग एक दशमलव दो शून्य लाख शिक्षकों को स्कूल आवंटित कर दिया गया है। ऐसे में अब यह सभी शिक्षक इक्कीस नवंबर तक अपने अपने स्कूल में योगदान देंगे। बता दें कि इसको लेकर बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा पत्र जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि नए शिक्षकों की ज्वाइनिंग के बाद अब विभाग का पूरा फोकस दूसरे चरण की शिक्षक बहाली पर होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नवनियुक्त शिक्षकों का स्कूल आवंटन सॉफ्टवेयर के माध्यम से किया गया है और अब स्कूल के हेडमास्टर एवं प्रिंसिपल को यह जिम्मेदारी दी गई है कि वह नए शिक्षक का समय से योगदान कराएं। मालूम हो कि राज्य के बत्तीस जिलों के नवनियुक्त शिक्षकों के स्कूलों का आवंटन पहले ही किया जा चुका था। वहीं अब बाकी बचे अन्य छह जिलों में भी स्कूल आवंटित कर दिए गए हैं। वहीं कई जिलों में शिक्षकों ने योगदान करके अपना काम शुरू भी कर दिया है। अवैध बालू खनन को रोकने के लिए इन सात जिलों में बनाए जाएंगे चेक पोस्ट। राज्य में अवैध बालू खनन को रोका जा सके और अवैध बालू की बिक्री पर नकेल कसा जा सके, इसके लिए बिहार के सात जिलों में चेक पोस्ट का निर्माण किया जाएगा। बता दें कि इसके लिए तैयारी शुरू हो गई है। वहीं जिन सात जिलों में चेक पोस्ट का निर्माण किया जाना है उनमें बिहार की राजधानी patna समेत rohtas, औरंगाबाद, भोजपुरी, kaimur, nawada और jamui जिला शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अवैध बालू खनन पर नकेल कसने के लिए दरअसल राज्य के दस जिलों में चेक पोस्ट बनाए जाने वाले हैं, जिनमें से सात जिलों में चेक पोस्ट के निर्माण को लेकर तैयारी शुरू की जा चुकी है। इन चेक पोस्ट पर सीसीटीवी कैमरे भी लगाए जाएंगे ताकि वहां से गुजरने वाले सभी वाहनों पर निगरानी रखी जा सके। मालूम हो कि चेक पोस्ट के निर्माण को लेकर बिहार की राजधानी patna में जगह की पहचान कर ली गई है और जमीन का विवरण मांगा गया है, तो वहीं अन्य छह जिलों में जमीन ढूंढी जा रही है। patna में चार अस्थायी पुलिस पिकेट भी बनाए जाएंगे।
Chhath के बाद वापसी के लिए patna Junction से चलेगी 45 स्पेशल ट्रेन। Chhath महापर्व के बाद वापसी के लिए patna Junction से विभिन्न राज्यों के लिए 45 स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी दानापुर मंडल कार्यालय में डीआरएम जयंत कुमार चौधरी के द्वारा दी गई है। ऐसा अनुमान लगाया गया है कि छठ के बाद patna Junction पर कुछ दिनों तक 2.5 लाख यात्री प्रतिदिन आने जाने की संभावना है। ऐसे में यात्रियों की भीड़ को देखते हुए patna Junction पर तीन, दानापुर में दो और राजेंद्र नगर टर्मिनल पर एक अस्थायी प्रतीक्षालय भी बनाया गया है। वहीं patna Junction, दानापुर, राजगीर और आरा से कल निन्यानवे स्पेशल ट्रेनों का परिचालन निर्णय लिया गया है। इसके अलावा इन स्टेशनों से 250 नियमित ट्रेनों का भी परिचालन किया जाएगा। मालूम हो कि एडीआरएम अभयराज के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार छठ के बाद वापसी के लिए patna Junction से जहां 45 स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा, तो वहीं दानापुर स्टेशन से 48, राजगीर से 3 और आरा से 3 स्पेशल ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। इन सबके अलावा 20 से 24 नवंबर तक जंक्शन के मुख्य द्वार के आसपास पार्किंग नहीं होगी। इसकी जगह जीपीओ गोलंबर से रेलवे पार्सल की तरफ जाने वाले मार्ग में पार्किंग व्यवस्था है। यात्रियों की वापसी के लिए दानापुर मंडल के नौ स्टेशनों पर विशेष प्रबंध किए गए हैं, जिनमें Patna junction, Danapur, Pataliputra, Rajendra Nagar city, Ara, Buxar, Rajgir और किउल स्टेशन शामिल है। बिहार कृषि इनपुट अनुदान योजना के तहत मिलते हैं ये लाभ। बिहार की राज्य सरकार के द्वारा वर्तमान में ऐसे काफी सारी योजनाएं चलाई जा रही हैं जो राज्य में रहने वाला आर्थिक रूप से कमजोर किसानों को काफी लाभ पहुंचा रहा है। ऐसी ही एक योजना बिहार कृषि इनपुट अनुदान योजना भी है, जो राज्य में रहने वाले किसानों को प्राकृतिक कारणों से उनकी फसल में होने वाले नुकसान पर सब्सिडी प्रदान कर रही है। बता दें कि इस योजना के तहत किसानों को असिंचित जमीन के लिए अड़सठ सौ रुपए प्रति हेक्टेयर, सिंचित जमीन के लिए तेरह हजार पाँच सौ रुपए प्रति हेक्टेयर और बालू सिल्ट वाली जमीन के लिए बारह हजार दो सौ रुपए तक की अनुदान राशि दी जाती है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य आर्थिक रूप से कमजोर किसानों को प्राकृतिक आपदाओं के कारण हुए नुकसानों को ठीक करने में आर्थिक सहायता पहुंचाना है। हालांकि सरकार की ओर से कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक का बिहार का स्थायी निवासी होना जरूरी है। आवेदक के पास कृषि योग्य भूमि होनी चाहिए। अगर आवेदक जमीन किराए पर लेकर खेत कर रहा है तो उसके पास उससे जुड़े सभी दस्तावेज होने चाहिए। आवेदक के पास खेती से संबंधित सभी दस्तावेज जैसे कि एलपीसी, जमीन रसीद, वंशावली, जमाबंदी, विक्रय पत्र आदि के साथ मोबाइल नंबर और पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी होना चाहिए। प्रवासी मजदूरों की मौत पर दो लाख रुपए देगी बिहार सरकार। देश विदेश में काम करने वाले असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए बिहार सरकार की ओर से एक बड़ा फैसला लिया गया है, जिसके तहत इन कामगारों की किसी दुर्घटना में हुई मौत पर इनके निकटतम परिजनों को बिहार सरकार की ओर से दो दो लाख रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। इसके लिए श्रम संसाधन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर दी गई है। ऐसे में अब यह राशि इक्कीस दिनों के भीतर खाते में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। हालांकि इस आर्थिक सहायता का लाभ पाने के लिए मजदूरों के परिजनों को अपने जिले में ऑनलाइन या ऑफलाइन तरीके से आवेदन करना होगा। बता दें कि इसके तहत किसी दुर्घटना में हुई मजदूरों की मौत होने पर दो लाख रुपए, अस्थायी अपंगता पर एक लाख रुपए और आंशिक अपंगता पर पचास हजार रुपए की सहायता दी जाएगी।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे सोमेश्वर नाथ धाम अरेराज के बारे में। सोमेश्वर नाथ मंदिर पूर्वी चंपारण का एक प्रमुख पर्यटन स्थल है। यह एक धार्मिक स्थल है। यह मंदिर शिव भगवान जी को समर्पित है। यह मंदिर पूर्वी चंपारण जिले में अरेराज में स्थित है। यह मंदिर अरेराज में अरेराज तालाब के पास में बना हुआ है। यहाँ पर आपको मंदिर के अंदर गर्भगृह में शिवलिंग के दर्शन करने के लिए मिलते हैं। शिवलिंग की जलहरी चांदी की बनी हुई है। यहाँ पर आकर बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर आपको हनुमान जी के दर्शन भी करने के लिए मिलते हैं। यह मंदिर बहुत प्रसिद्ध है। यहाँ पर बहुत दूर दूर से लोग शिव भगवान जी के दर्शन करने के लिए आते हैं। यहाँ पर श्रावण सोमवार और महाशिवरात्रि के समय में बहुत ज्यादा भीड़ लगती है। यहाँ पर आपको अरेराज तालाब भी देखने के लिए मिलता है, जो कि बहुत ही सुंदर है। यहाँ पर आपको दुर्गा जी का मंदिर भी देखने के लिए मिल जाता है। यह पूर्वी चंपारण में घूमने लायक एक मुख्य जगह है। आप यहाँ पर आकर घूम सकते हैं और अपना अच्छा समय बिता सकते हैं। छात्रों की उपस्थिति की सूचना नहीं देने वाले पचपन फीसदी स्कूलों को नोटिस। समीक्षा बैठक में सामने आई जानकारी के अनुसार राज्य में पचपन फीसदी स्कूल ऐसे हैं जिनके द्वारा विद्यार्थियों की उपस्थिति की सूचना नहीं दी गई है। ऐसे में अब इन स्कूलों को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है, लेकिन संतोषप्रद जवाब न मिलने पर संबंधित स्कूलों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। मालूम हो कि शिक्षा विभाग के द्वारा सभी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों को छात्रों की उपस्थिति की जानकारी देने का निर्देश दिया गया था। मालूम हो कि स्कूलों में कम से कम पचास फीसदी छात्रों की उपस्थिति होनी अनिवार्य है। इसके लिए विद्यालय स्तर पर भी प्रयास करने का निर्देश दिया जा चुका है। बता दें कि राज्य भर में कुल नौ हज़ार दो सौ माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय हैं, जिनमें से पचपन फीसदी यानी कि लगभग पाँच हजार स्कूलों की ओर से स्कूलों में छात्रों की उपस्थिति की जानकारी नहीं दी गई है। आपके नाम पर कितनी सिम चल रही है, ऐसे करे पता। साइबर क्राइम के मामले दिन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं। स्कैमर से या ठग सिम स्वैपिंग के जरिए भी लोगों को टारगेट कर रहे हैं। दरअसल सिम स्वैपिंग में होता यह है कि स्कैमर्स आपकी निजी डिटेल्स के बदौलत आपके नंबर को अपने मोबाइल पर एक्टिवेट करवा लेते हैं और फिर आपके नंबर पर आने वाली तमाम जानकारी को यूज कर आपके बैंक अकाउंट को खाली कर लेते हैं। ऐसे में अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपके नाम पर कितने नंबर है तो इसके लिए आपको सरकार की एक वेबसाइट पर जाना है, जिसका address H T T P S colon slash slash Sanchar Saathi dot G O V dot in slash home slash index dot J S P पर जाना होगा। वेबसाइट पर जाने के बाद सिटीजन सेंट्रिक के ऑप्शन में जाकर नो योर मोबाइल कनेक्शन पर क्लिक करें। अब यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड लिखकर एंटर बटन पर क्लिक करना होगा। फिर आपके नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा, जिसे दर्ज करने के बाद आप ये जान पाएंगे कि आपके आधार कार्ड से कितने नंबर लिंक हैं। अगर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा कोई नंबर अगर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा कोई नंबर आप यूज नहीं करते हैं तो आप उसे ब्लॉक भी करवा सकते हैं। यहाँ पर आपको आपके आधार कार्ड के पूर्व और वर्तमान में जारी किए गए सभी नंबर की लिस्ट दिखेगी।
कई किसानों को इस वजह से नहीं मिलेगी डीजल अनुदान राशि। राज्य के आठ लाख तिरालीस हजार किसान जिनके द्वारा खरीफ फसल की सिंचाई के लिए डीजल अनुदान का लाभ लेने के लिए आवेदन किया गया था, उनमें से दो लाख से अधिक किसान ऐसे हैं जिन्हें इस अनुदान से वंचित कर दिया गया है। बता दें कि इसमें सर्वाधिक किसान बांका, madhubani, muzaffarpur, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण और sheohar जिले के हैं। मालूम हो कि कृषि समन्वयकों की ओर से अंतिम तिथि तक कुल एक लाख तिहत्तर हजार आवेदन, अनुमंडल कृषि पदाधिकारी की ओर से छब्बीस हजार नौ सौ चौंतीस आवेदन और जिला कृषि पदाधिकारियों की ओर से दो हजार छह सौ संतानवे आवेदन रद्द किए गए हैं। दरअसल अधिसंख्य आवेदन रद्द होने के कारण डीजल पंप सेट से सिंचाई का फोटो अपलोड नहीं कर पाए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि धान की फसल को बचाने के लिए सिंचाई पर राज्य सरकार के द्वारा डीजल अनुदान का प्रावधान किया गया था। वहीं इस अनुदान का लाभ पाने के लिए किसानों को कृषि विभाग के डीबीटी पोर्टल पर ऑनलाइन पंजीकृत करना अनिवार्य था। दिसंबर में इतने दिन बैंक रहेंगे प्रभावित। अगर आप अगले महीने बैंक से जुड़ा कोई काम करने की सोच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि दिसंबर महीने में बैंक कई दिन हड़ताल की वजह से बंद रहने वाले हैं। दरअसल all India bank employee association के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि भारत भर में यह हड़ताल 4 दिसंबर 2023 से शुरू होकर 11 दिसंबर 2023 तक जारी रहेगा, जो बैंक कर्मचारियों के द्वारा किया जाएगा। यह हड़ताल बैंक में पर्याप्त स्टाफ और आउटसोर्सिंग पर रोक लगाकर स्थायी नौकरी को बढ़ावा देने को लेकर किया जा रहा है। ऐसे में इन हड़ताल के दिनों में आम लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि उनके कई जरूरी काम जो बैंक से जुड़े हों अटक सकते हैं। बता दें कि all India bank employee association के द्वारा जारी की गई लिस्ट के अनुसार 4 दिसंबर को भारतीय state bank, Punjab national bank और पंजाब एंड सिंध बैंक में हड़ताल किए जाएंगे। तो वहीं इसके अलावा 5 दिसंबर को बैंक ऑफ बड़ौदा और बैंक ऑफ इंडिया में, 6 दिसंबर को केनरा बैंक और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में, 7 दिसंबर को इंडियन बैंक और यूको बैंक में, 8 दिसंबर को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया या बैंक ऑफ महाराष्ट्र में, 9 और 10 दिसंबर को बैंकों में शनिवार और रविवार को लेकर छुट्टी रहेगी और 11 दिसंबर को प्राइवेट बैंकों की हड़ताल रहेगी। बिहार के मौसम में हुआ बदलाव। बिहार के मौसम में बदलाव जारी है। पटना समेत कई जिलों में सुबह और रात में कनकनी हो रही है। बिहार के मौसम का मिजाज छठ पर्व की शुरुआत के साथ बदल गया है। राजधानी पटना समेत कई जगहों के तापमान में उतार चढ़ाव देखा गया। मौसम विभाग के अनुसार 20 नवंबर को बिहार के विभिन्न जिलों का न्यूनतम तापमान 18 से 20 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान है। सामान्य तौर पर मौसम अच्छा रहेगा। मौसम खुशगवार रहने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के अधिकांश हिस्सों में कुहासा देखने को मिलेगा। साथ ही अधिकतम और न्यूनतम तापमान में भी गिरावट की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार बिहार में ठंड आ गई है। सुबह और रात में कुहासा के साथ ठंड का भी एहसास हो रहा है। ग्रामीण क्षेत्रों में इसका असर ज्यादा है। पटना मौसम विज्ञान केंद्र से मिली जानकारी के अनुसार आज राजधानी पटना में अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस रहने का संभावना है।
Chhath के समापन के बाद मिथिला में मनाया जाएगा अनोखा रक्षाबंधन। Chhath के बाद मिथिला में भाई बहन का यह पर्व सामा चकेवा बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है, जिसमें मूर्तिकारों के द्वारा सात भैया, चुगला और वृंदावन नामक कई प्रकार की छोटी छोटी मूर्तियों का निर्माण किया जाता है। बता दें कि उत्सव आठ दिनों तक चलता है और नौवें दिन बहनें अपने भाइयों को धान की नई फसल का चूड़ा और दही खिलाकर सामा चकेवा की मूर्ति को तालाब में विसर्जित करती हैं। इस पर्व को भाई बहन के प्रेम का प्रतीक माना जाता है और गांव की लड़कियां लोकगीत गाकर इसे बड़े ही धूमधाम से मनाती हैं। मालूम हो कि इस पर्व का संबंध पर्यावरण से भी माना जाता है। इस पारंपरिक लोकगीत से जुड़े उत्सव में सामा चकेवा मिथिला संस्कृति की वह खासियत है जो सभी समुदायों के बीच व्याप्त जड़ बाधाओं को तोड़ती है। बिहार में एक ही जिले में एक हजार छह सौ पंचानवे शिक्षकों का वेतन रुका। बिहार के एक ही जिले में एक हजार छह सौ पंचानवे शिक्षकों के वेतन को रोक दिया गया है। दरअसल ये सभी शिक्षक वह शिक्षक है जिनके द्वारा ई शिक्षा कोष पोर्टल पर अपना डिटेल अपलोड नहीं किया गया है। बता दें कि जिन एक हजार छह सौ पंचानवे शिक्षकों के वेतन को रोका गया है वो बेतिया जिले से संबंध रखते हैं। इस बात की जानकारी बेतिया के डीईओ के द्वारा दी गई है। उनके द्वारा बताया गया है कि जिले में कुल तेरह हजार पाँच सौ उन्नासी शिक्षक शिक्षिकाओं में से ग्यारह हजार एक सौ चौरासी शिक्षक शिक्षिकाओं के द्वारा ही ई शिक्षा कोष पोर्टल पर अपना विवरण अपलोड किया गया है। इसके आधार पर बाकी बचे एक हजार छह सौ पंचानवे शिक्षकों के वेतन पर अब रोक लगा दी गई है और साथ ही उन्हें चेतावनी दी गई है कि वह दो दिन के अंदर अपना डिटेल पोर्टल पर अपलोड करे। ऐसे में जिन शिक्षकों के द्वारा Chhath के बाद पोर्टल पर अपना डिटेल अपलोड नहीं किया गया होगा उनके ऊपर कार्रवाई करते हुए उन्हें निलंबित भी किया जा सकता है। दलाई लामा करेंगे टीचिंग, शामिल होंगे पचास हजार से अधिक श्रद्धालु। गया के बोध गया में चल रहे पर्यटन सीजन में फरवरी महीने तक बोध गया में कई पूजा का आयोजन किया जाएगा। ऐसे में इन पूजा में शामिल होने के लिए बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा भी हर साल की तरह इस बार भी 18 दिसंबर को बोध गया पहुंच सकते हैं। इस दौरान वो बोध गया में प्रवास करेंगे, विभिन्न पूजा में शामिल होंगे और साथ ही तीन दिनों तक बोध गया कालचक्र मैदान में टीचिंग भी करेंगे, जिसमें 50 से साठ हजार श्रद्धालुओं के शामिल होने की संभावना है। बता दें कि 20 दिसंबर को बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा के द्वारा महाबोधि सांस्कृतिक केंद्र में अंतर्राष्ट्रीय फोरम संघ का आयोजन किया जाएगा, जिसमें मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शामिल होंगे और Sri Lanka, Korea, Japan, Thailand, Vietnam समेत 30 देश के लगभग 2500 श्रद्धालु भाग लेंगे। इसके बाद 23 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय फोरम संघ के समापन पर महाबोधि मंदिर परिसर में दलाई लामा श्रद्धालुओं को संबोधित करेंगे और 30-31 दिसंबर 2023 और 1 जनवरी 2024 को बोध गया स्थित कालचक्र मैदान में टीचिंग देंगे। ट्रेन में बैठने से पहले चेक करें इन नियम को। अगर आप ट्रेन से कहीं सफर करने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि रेलगाड़ियों और इससे यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए आईआरसीटीसी के द्वारा कुछ नियम बनाए जाते हैं, जिसका सभी लोगों को पालन करना अनिवार्य होता है। वहीं कुछ समय पहले आईआरसीटीसी के द्वारा कई नियमों में बदलाव भी किए गए हैं, जिनका जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। जिन नियमों में बदलाव किए गए हैं उसके अनुसार हेडफोन के बिना तेज संगीत नहीं बजाना चाहिए। यात्रियों को फोन पर बात करते समय या अपनी सीटों, डिब्बों या कोच में अपने साथी यात्रियों से बात करते समय शोर मचाने की अनुमति नहीं है।
रात 10 बजे के बाद यात्रियों को समूह में यात्रा करने पर जोर से बातचीत करने की अनुमति नहीं है। रात की बत्ती को छोड़कर किसी भी यात्री को रात 10 बजे के बाद बत्ती जलाने की अनुमति नहीं होगी। रात 10 बजे के बाद टीटीई जाकर यात्रियों के टिकट की जांच नहीं कर सकेंगे। मिडिल बर्थ के यात्री किसी भी समय अपनी सीट खोल सकते हैं और निचली बर्थ के यात्री इसकी शिकायत नहीं कर सकते। ऑनलाइन डाइनिंग सेवाएं रात दस बजे के बाद खाना नहीं दे सकती है, फिर भी ई कैटरिंग सेवाएं आपको अपने भोजन की अग्रिम व्यवस्था करने की अनुमति देता है। कोई भी यात्री स्लीपिंग क्लास में चालीस किलो तक और सेकंड क्लास में 35 किलो तक सामान मुफ्त में ले जा सकते हैं। अतिरिक्त सामान शुल्क के साथ 150 किलो सामान स्लीपर में 80 किलो और दूसरी सीट पर 70 किलो सामान लाने की अनुमति होगी। Gyandeep पोर्टल पर निजी स्कूलों को पंजीयन कराने की अंतिम तारीख नजदीक। Gyandeep पोर्टल पर निजी स्कूलों को पंजीयन कराने की अंतिम तारीख 30 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है, लेकिन इसके बावजूद भी अब तक मात्र 1235 स्कूल ही ऐसे हैं जिनके द्वारा इस पोर्टल पर अपना पंजीयन करवाया गया है, जबकि पूरे राज्य में 20,000 से अधिक निजी स्कूल हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा निजी स्कूलों को शिक्षा के अधिकार के तहत राशि देने के लिए इस पोर्टल को बनाया गया था, जिसमें स्कूलों के द्वारा नामांकित प्रत्येक बच्चों की पूरी जानकारी देनी होती है। मालूम हो कि शिक्षा विभाग की ओर से यह स्पष्ट कर दिया गया है कि जिन स्कूलों के द्वारा 30 नवंबर तक Gyandeep पोर्टल पर अपना पंजीकरण नहीं कराया जाएगा, उनके ऊपर अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी और साथ ही उन्हें शिक्षा के आधार के तहत राशि भी नहीं दी जाएगी। बीजेपी एनआरआई सेल का हुआ विस्तार। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी और संगठन महामंत्री भीखू भाई दलसानिया के निर्देश पर बिहार बीजेपी के द्वारा अपनी एनआरआई सेल का विस्तार पर एनआरआई सेल के प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य के नामों की घोषणा कर दी गई है, जिसमें विकास सिंह को दुबई, अमृत सिन्हा को मुंबई और हरीश राय को नोएडा का सह संयोजक यानी कि कुल तीन सह संयोजक और 22 सदस्यों की कार्य समिति का सदस्य मनोनीत किया गया है, जिनमें भोपाल के गौरव वर्मा, लंदन की नेहा सिंह और अमेरिका के शरद मोहन, अहमदाबाद के सुप्रीम पटेल, हैदराबाद के कुमार चंदन, दिल्ली के राकेश झा, दुबई के अभिषेक मिश्रा, देहरादून के मृणाल कुमार, द्वारका के बिमलेश कुमार ठाकुर, गुवाहाटी के अभिषेक शर्मा, patna के चंदन सिंह, संजीव कुमार कर्ण, पुरुषोत्तम कुमार सिंह, बीवी वर्मा व विशाल गप्पू, चंडीगढ़ के श्रेय कुमार, धनबाद व घनश्याम कुमार कुशवाहा, गाजियाबाद के प्रशांत ठाकुर, इंदौर के अनीश कुमार, मुंबई के शंकर झा, नवी मुंबई के हंसराज कुमार और दुर्गापुर के सुजॉय सौरभ को सदस्य बनाया गया है। इस बात की जानकारी एनआरआई सेल के संयोजक मनीष सिन्हा के द्वारा दी गई है। सभी 27 प्रखंडों में जन सुराज क्रिकेट प्रीमियर लीग का होगा आयोजन। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की पदयात्रा जन सुराज के बैनर तले जन सुराज क्रिकेट प्रीमियर लीग का आयोजन किया जाएगा। बता दें कि जन सुराज क्रिकेट प्रीमियर लीग का आयोजन पूर्वी चंपारण जिले के जिला अभियान समिति के संयोजक राणा रंजीत सिंह के द्वारा सभी 27 प्रखंडों में कराया जाएगा। इस लीग के तहत शॉर्ट बाउंड्री के डे नाइट मैच होंगे। वहीं क्रिकेट प्रतियोगिता के दौरान ही समाज में जो अच्छा काम कर रहे हैं उन्हें जनसुराज अभियान समिति पूर्वी चंपारण के संयोजक की तरफ से सम्मानित भी किया जाएगा। इस बारे में राणा रंजीत सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस क्रिकेट लीग के माध्यम से नौजवानों में खेल प्रतिभा को उभारा जाएगा और साथ ही जन स्वराज अभियान को गांव-गांव तक पहुंचाने का प्रयास किया जाएगा। हमारी कोशिश है कि जिले के सभी 27 प्रखंडों में कुल 5000 एक्टिव वर्कर बनाए जाएं। क्रिकेट टूर्नामेंट के बाद मकर संक्रांति के मौके पर चूड़ा दही भोज का भी आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें प्रशांत किशोर खुद भी मौजूद रहेंगे।
भारतीय टीम को ऑस्ट्रेलिया से मिली हार, ऑस्ट्रेलिया के सिर सजा छठी बार ताज। बीते दिन भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले गए विश्व कप 2023 के फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 42 गेंद शेष रहते हुए छह विकेट से मात देते हुए छठी बार वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया। बता दें कि टॉस जीतने के बाद ऑस्ट्रेलिया की टीम के द्वारा पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया गया, जिसके बाद बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम के द्वारा 50वें ओवर की आखिरी गेंद पर 240 रन बनाकर ऑल आउट हुई, जिसके बाद लक्ष्य का पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम के द्वारा तिरालीस ओवर में चार विकेट खोकर जीत हासिल कर ली गई। ट्रेविस हेड और मार्नस लाबुशेन ने तीसरे विकेट के लिए एक सौ बानवे रन की साझेदारी करके ऑस्ट्रेलिया को छठी बार चैंपियन बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ट्रेविस हेड के द्वारा जहां एक सौ सैंतीस रन बनाया गया तो वहीं लाबुशेन की ओर से अंठावन रन बनाए गए।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। कलकत्ता, अब कोलकाता में बोस अनुसंधान संस्थान की 1917 में स्थापना हुई। पीवी सिंधु ने 2016 में चाइना ओपन सुपर सीरीज के फाइनल में चीन की सुन यू को तीन गेम तक चले मुकाबले में हराकर पहला सुपर सीरीज खिताब अपने नाम किया। भास्कर उपग्रह को उन्नीस सौ इक्यासी में छोड़ा गया था। एक भारतीय महिला फ्रीस्टाइल पहलवान बबीता फोगाट का जन्म उन्नीस सौ नवासी में हुआ। प्रसिद्ध शायर फैज अहमद फैज का निधन उन्नीस सौ चौरासी में हुआ। बहुमुखी प्रतिभाशाली, अनेक विषयों के विद्वान, विचारक और कवि श्याम बहादुर वर्मा का निधन 2009 में हुआ। भारत की प्रसिद्ध कवयित्री निर्मला ठाकुर का निधन 2014 में हुआ। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता तथा पूर्व ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष प्रिय रंजन दास मुंशी का निधन 2017 में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे इंटेलिजेंस ब्यूरो के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर इंटेलिजेंस ब्यूरो की ओर से जारी एक पत्र में प्राप्तकर्ता पर कई आरोप लगाए जा रहे हैं और जवाब मांगा जा रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र फर्जी है। भारत सरकार के अधीन किसी भी संगठन द्वारा ऐसा कोई पत्र जारी नहीं किया गया है। कभी भी ऐसे ईमेल का जवाब न दें। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने जलवायु परिवर्तन और परमाणु ऊर्जा पर 2023 अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है? Option A America, option B Bharat, option C UAE, option D रूस।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी यूएई। अगला सवाल, हाल ही में जारी हरून इंडिया रिच लिस्ट 2023 के अनुसार कौन सबसे अमीर भारतीय की सूची में शीर्ष स्थान पर है? Option A Ratan Tata, option B Gautam Adani, option C Mukesh Ambani, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मुकेश अंबानी। अगला सवाल, बिहार में नक्सलवाद की शुरुआत किस जिले से हुई थी? Option A nalanda, option B Bhojpur, option C Gaya, option D Patna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भोजपुर। अगला सवाल, देश में पहली बार राजनीतिक जांच आयोग का गठन किस राज्य में हुआ? Option A Uttar Pradesh, option B Bihar, option C Paschim Bengal, option D Rajasthan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बिहार। अगला सवाल, संपूर्ण क्रांति देश के किस राज्य से संबंधित है? Option A Rajasthan, option B Uttar Pradesh, option C Bihar, option D Paschim Bengal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बिहार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, रोशन चंद्रदीप, धीरज कुमार दास, कस्तूरी शर्मा, मोनू विवेक, राजीव कुमार, रंजीत मिश्रा, अनवर करीम खान, उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद फहीम, रविशंकर, अतीक खान, इंद्रजीत राय, मोहम्मद फुरकान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है,
आपके अनुसार विश्व कप 2023 में भारत का ऑस्ट्रेलिया से हारने का मुख्य कारण क्या है?
अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।